हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Internshala programming with C and C plus plus training course के बारे में।
तो सबसे पहले इस कोर्स को किस लैंग्वेज में सिखाया जाता है? इस कोर्स को दोनों ही लैंग्वेज में सिखाया जाता है, Hindi और इंग्लिश। आप इनरोल करने के बाद इसकी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो। आपको जब इंग्लिश में सीखना है आप इंग्लिश स्विच कर सकते हो, जब Hindi में सीखना है आप तब Hindi भी चूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आपको जैसे कि बाद में कभी आपको करना है लेकिन इनरोल अभी ही करना है तो आप इनरोल कर सकते हो। इसमें बैच का पूरा वो रहता है, आप किसी भी टाइम की बैच जो है चूज़ कर सकते हो। तो ये सब रहता है। तो चलिए आगे जानते हैं।
बट उससे पहले एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप किसी भी Internshala training के लिए इनरोल करना चाहते हैं, किसी भी Internshala training के लिए, तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप उस लिंक से जाकर इनरोल करते हो तो आपको Internshala training only rupees twelve forty nine में मिल जाएगी। आप जाकर चेक भी कर सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं कि क्या आपको programming with C and C plus plus training में इनरोल करना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले तो अगर आपको सी और C plus plus programming में पहले से ही इंटरमीडिएट हो, मींस आपको बहुत कुछ आता है उसके अंदर, आपको प्रोग्रामिंग करना आती है अच्छे से, थोड़ी you know थोड़ी सी एडवांस लेवल की, इंटरमीडिएट लेवल की आपको जो है प्रोग्रामिंग आती है, आप प्रोजेक्ट भी बिल्ड करना जानते हो, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको इस training में इनरोल नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप बिगिनर हो, आपको थोड़ी बहुत ही प्रोग्रामिंग आती है, या आप बिल्कुल ही फ्रेशर हो, आपको कुछ भी नहीं आता है C plus plus programming में, तो यह Internshala training आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। ये training आपको सी और C plus plus में मास्टर बनाती है। इस training के अंदर आपको प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट भी बिल्ड करने के लिए मिलते हैं और इसमें सिर्फ थ्योरेटिकली नहीं बल्कि प्रैक्टिकल भी कराते हैं। और इसमें आपको जो भी नॉलेज मिलती है इस कोर्स के अंदर, आप उसको प्रोजेक्ट में भी अप्लाई करते हैं। इस कोर्स के अंदर आपको थ्री प्रोजेक्ट्स बिल्ड करने के लिए मिलते हैं। आप इन प्रोजेक्ट को करके प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी गेन कर सकते हो। और एक बेनिफिट ये भी है कि अगर आप किसी भी Internshala training में इनरोल करते हो तो प्लेसमेंट असिस्टेंट training बिल्कुल फ्री मिलती है। इस training के अंदर आपको इंटरव्यू से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होते हैं उनकी प्रिपरेशन कराई जाती है, रेज्यूमे बनाना सिखाया जाता है, कवर लेटर कैसे बनता है, सारी चीज़ें प्लेसमेंट से रिलेटेड जो भी रहते हैं वो आपको इस training के अंदर बताया जाता है और ये training बिल्कुल फ्री मिलती है। ओके, अब बात करते हैं प्रोग्रामिंग विद सी और C plus plus training की जो टाइम ड्यूरेशन है वो क्या है। वो एट वीक्स की है। एट वीक्स में आपको जो है training कंप्लीट करनी होगी। अगर आप दो घंटे भी डेली इस training को देखेंगे तो आप इजीली इस training को कंप्लीट कर सकते हो। तो चलिए अब देख लेते हैं इस training के अंदर कितने मॉड्यूल हैं। तो इस training के अंदर फाइव मॉड्यूल्स हैं। हर एक मॉड्यूल में काफ़ी सारे लेसन्स होते हैं। तो जो फर्स्ट मॉड्यूल है वो है getting started with programming in C. इस मॉड्यूल में आप फंडामेंटल्स ऑफ सी प्रोग्रामिंग सीखेंगे। इस मॉड्यूल में आपका जो सी सी प्रोग्रामिंग का जो बेसिक है वो स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। एंड सेकंड मॉड्यूल है डाइविंग इनटू सी प्रोग्रामिंग। इस मॉड्यूल में इंटरमीडिएट लेवल का सिखाया जाएगा। ओके, एंड जो थर्ड मॉड्यूल है वो है fundamental of object oriented programming using C plus plus. इस मॉड्यूल में सी प्लस प्लस लैंग्वेज की जो जर्नी है वो स्टार्ट की जाएगी। एंड जो फोर्थ मॉड्यूल है वो है diving into C plus plus programming features. इस मॉड्यूल में आप देखेंगे कि सी और सी प्लस प्लस लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है और इस मॉड्यूल में थोड़ा एडवांस लेवल का भी सिखाया जाएगा।
और जो फिफ्थ मॉड्यूल है उसमें आपको प्रोजेक्ट बिल्ड करना सिखाया जाएगा। इस training में टोटल थ्री प्रोजेक्ट होंगे। First is virtual cricket game, ये आपको क्रिएट करना होगा with C plus plus programming. And second is report card generator. इस प्रोजेक्ट में आप सी प्रोग्रामिंग यूज़ करके इस प्रोजेक्ट को बिल्ड करेंगे। And third is Gulli cricket app. तो ये तीन प्रोजेक्ट हैं जो आपको खुद से करने होंगे। और मैं बता दूं कि आ, हर मॉड्यूल के अंदर जो है आपको एक एंड में टेस्ट मिलता है, वो करना होगा। और उसका जो स्कोर रहेगा, उसके जो मार्क्स रहेंगे वो बिल्कुल भी डिपेंड, मतलब उनका जो वेटेज है बिल्कुल भी नहीं रहेगा फाइनल टेस्ट पे, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है। और जो प्रोजेक्ट है उसका भी कोई भी वेटेज नहीं रहता है फाइनल टेस्ट पे,
तो आप इजीली प्रोजेक्ट भी कर सकते हो। और जैसे ही आप प्रोजेक्ट सबमिट करते हो तो आपको सॉल्यूशन भी उसका मिल जाता है, जो उसका सही सॉल्यूशन रहता है। फाइव मॉड्यूल्स पूरे कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आपको फाइनल टेस्ट देना होगा। और फाइनल टेस्ट देने से पहले आपके जो भी आपने मॉड्यूल टेस्ट दिए थे, हर मॉड्यूल के एंड में एक टेस्ट होता है, मैंने जैसा कि आपको बताया था, उन मॉड्यूल के टेस्ट को आपको अच्छे से फिर से रिवाइज़ कर लेना है सारे मॉड्यूल्स के टेस्ट टेस्ट को, क्योंकि वो ज़्यादातर क्वेश्चन जो है उनमें से ही पूछे जाते हैं फाइनल टेस्ट में। फाइनल टेस्ट आपका एक एमसीक्यू टाइप होता है, ओके, तो उसमें से पूछे जाते हैं, उसमें प्रैक्टिकल भी दे देते हैं वो एमसीक्यूज़ में ही, तो वो रहता है, ओके। और बाकी अगर आप इसमें अच्छे मार्क्स लेके आते हो तो इसमें ये बेनिफिट है, अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं इसमें तो Internshala से जब भी आप किसी internship के लिए अप्लाई करोगे तो आपकी एप्लीकेशन को हाईलाइट किया जाएगा Internshala के थ्रू, तो ये बेनिफिट रहता है। और जैसे ही आप फाइनल टेस्ट देते हो आपका सर्टिफिकेट जो है आ जाता है, आप सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हो। और उसमें भी आपके पास ऑप्शन रहता है, अगर आपको अपने मार्क्स शो करने होते हैं सर्टिफिकेट पे तो आप चूज़ कर सकते हो कि आपको मार्क्स शो करवाने हैं या नहीं करवाने हैं, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस जो है रहता है और ये चीज़ें इसमें सिखाई जाती हैं। सो आई होप आपको समझ आ गया होगा। और कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you for watching this video. Bye bye.